नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आपने भी ई श्रम कार्ड बनवाया हुआ है तो इस वीडियो को आप ज़रूर वॉच करिएगा। दोस्तों, सरकार की तरफ से पहली किस्त ट्रांसफ़र हो चुकी है, लेकिन दोस्तों दूसरी किस्त अब सरकार द्वारा आने वाली है। तो दोस्तों, किन व्यक्तियों को यह किस्त मिलेगी, किसको नहीं मिलेगी, उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर संपूर्ण जानकारी दूंगा। और साथ ही साथ दोस्तों, किस्त के साथ कई बड़े लाभ भी दिए जाएंगे और 2 लाख रुपए तक का लाभ ई श्रम कार्ड धारक प्राप्त कर सकते हैं। तो किस प्रकार से दे सकते हैं और किसको पैसा मिलेगा, चलिए संपूर्ण जानकारी आपको विस्तार पूर्वक समझाते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे निवेदन करता हूं कि वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेगा। आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। दोस्तों दोस्तों असंगठित क्षेत्र में रहने वाले व्यक्तियों के लिए ई श्रम कार्ड योजना चलाई गई है, जिसमें व्यक्तियों को कार्य और आर्थिक सहायता भी प्रदान की जाती है। यानी दोस्तों, अगर आपने ई श्रम कार्ड बनवाया हुआ है तो इस कार्ड से आपको रोजगार भी दिए जाएंगे और जो आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है वह भी ई श्रम कार्ड धारकों को दी जाएगी। दोस्तों, अब तक असंगठित क्षेत्र में रहने वाले यानी कि ई श्रम कार्ड बनवाने वाले की संख्या पूरे भारत देश में 26 करोड़ से अधिक हो गई है। दोस्तों, आप किसी भी राज्य में रहते हैं, सभी राज्यों के निवासियों ने ई श्रम कार्ड बनवा लिया है। अगर बात करें उत्तर प्रदेश की, तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में भी 8 करोड़ से अधिक व्यक्तियों ने ई श्रम कार्ड बनवाया है, जबकि दोस्तों यह लाभ सरकार द्वारा उन्हीं व्यक्तियों को दिया जाएगा जो इसके पात्र होंगे। लेकिन अब तक दोस्तों जो सरकार द्वारा यहाँ पर पोर्टल पर दोस्तों रजिस्ट्रेशन की संख्या दी गई है, यानी कि यहाँ पर जो फील्ड श्रमिक हो चुके हैं उनकी संख्या 26 करोड़ से अधिक हो चुकी है। लेकिन सरकार का जो टारगेट है वह दोस्तों यहाँ पर करीब 35 करोड़ या फिर 38 करोड़ तक का दोस्तों यहाँ पर ई श्रम जो कार्ड बनवाए जाएंगे, जो कि दोस्तों श्रमिक होंगे, उनका यहाँ पर डाटा इकट्ठा किया जाएगा।
वहीं दोस्तों अगर यहाँ पर संपूर्ण श्रमिकों की बात करें तो अब तक जो संख्या यहाँ पर हो चुकी है वह छब्बीस करोड़ चौंतीस लाख अट्ठारह हज़ार एक सौ उनचास व्यक्तियों ने ई श्रम कार्ड बनवा लिया है। अब चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों उन व्यक्तियों की जिनको लाभ यहाँ पर दिया जाएगा और दूसरी किस्त आपको कब मिलेगी। तो ई श्रम कार्ड एक ऐसी योजना है जिसमें दोस्तों आर्थिक सहायता भी प्रदान की जाती है और कई बड़ी योजनाओं का लाभ भी दिया जाता है। पाँच सौ रुपये की किस्त किसानों दोस्तों जो श्रमिक हैं उनको दे दे दिया गया है और सर जो किसान हैं किसानों को भी दोस्तों इसमें पैसा दिया गया है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप इसके पात्र नहीं हैं और आपने ई श्रम कार्ड बनवाया हुआ है तो आपको लाभ बिल्कुल भी नहीं दिया जाएगा। दोस्तों उम्मीद की जा रही है कि जो दूसरी किस्त है वह जल्द ही आपको मिलने वाली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आप किस प्रकार से यहाँ से लाभ ले सकते हैं इनके और कितनी योजना इसमें जोड़ी गई हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं, बताया गया है कि ई श्रम कार्ड जो किस्त है वह दोस्तों दो बार सरकार द्वारा दी जाएगी। पहली किस्त दी गई है, दूसरी किस्त आपको जल्द ही मिलने वाली है। और इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर किस्तों में आपको किस्तों की तो दी जाएगी, इसमें 2 लाख रुपए का आपको स्वास्थ्य बीमा दिया जाता है, घर बनाने के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है दोस्तों, और कई कल्याणकारी योजनाएं भी इसमें जोड़ी गई हैं। करीब इसमें दोस्तों अट्ठारह योजनाएँ हैं जिसका लाभ ई श्रम कार्ड धारक प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे व्यक्ति हैं जिनको नहीं मालूम है कि ई श्रम कार्ड के अंतर्गत कौन कौन सी योजनाएँ हैं और किस प्रकार से वह लाभ ले सकते हैं दोस्तों। तो आपको इस चैनल के माध्यम से आगे जानकारी मिलती रहेगी कि आप किस योजना से कितना लाभ ले सकते हैं और कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, उसके बारे में भी जानकारी आपको दी जाएगी, है ना। तो आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा क्योंकि आपको अच्छी अच्छी जानकारी इस चैनल के माध्यम से दी जाती है। दोस्तों ई श्रम पोर्टल की योजना के अंतर्गत श्रम विभाग यानी कि दोस्तों इसके अंतर्गत आप स्वयं भी अप्लाई कर सकते हैं और कई बड़ी योजनाएँ जो हैं उन सभी का लाभ आप ले सकते हैं। दोस्तों फरवरी के साथ साथ मार्च माह की पाँच सौ रुपये किस्त भी दोस्तों आपको मिलने वाली है। हालांकि मैं आपको बताना चाहूँगा कि दूसरी किस्त का जो यहाँ पर ऐलान किया गया था वह दोस्तों दो मार्च का था, लेकिन दोस्तों अब यह जो तिथि है वह आगे बढ़ा दी गई है और दोस्तों आपको अब यह किस्त मार्च यानी कि इकतीस मार्च से पहले पहले आपको दी जाएगी। हो सकता है कि दोस्तों होली से पहले भी आपको यह लाभ मिल जाए। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि सबसे बड़ी बात दोस्तों यह है कि 26 करोड़ असंगठित कामगारों ने ई श्रम कार्ड पर अपना पंजीकरण जो कराया है अब दोस्तों उनको सीधा लाभ मिलने जा रहा है। और अगर आपने अभी तक ई श्रम कार्ड नहीं बनवाया है तो आप सीधा ई पोर्टल पर, ई श्रम पोर्टल पर पंजीकरण कर सकते हैं। और दोस्तों कई बड़ी योजनाएँ हैं बेटियों के लिए, मकानों के लिए आर्थिक सहायता दी जाती है। और दोस्तों कार्य करने के लिए भी पैसे दिए जाते हैं ताकि आप अपना कार्य, स्वयं का कार्य शुरू कर सकें। दोस्तों कई तरह की योजनाएँ इस ई श्रम कार्ड के अंतर्गत दी जाती है। लेकिन दोस्तों यह कार्ड उन व्यक्तियों ने भी बनवाया है जो पात्र नहीं है, तो उनको तो यहाँ पर बिल्कुल भी लाभ नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों यह लाभ केवल और केवल असंगठित क्षेत्र में रहने वाले व्यक्तियों को दिया जाएगा, श्रमिकों को दिया जाएगा। और दोस्तों यह श्रमिक कौन-कौन से हैं मैं उस, उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। जैसे कि यहाँ पर दोस्तों राजमिस्त्री हुआ, उनको भी लाभ मिलेगा। रेहड़ी पटरी वाले व्यक्ति हैं, उनको भी लाभ मिलेगा। आपकी चाय की दुकान है, चाय की ठेली है, उसको भी लाभ मिलेगा। आप फुटपाथ पर रहते हैं, उनको भी लाभ मिलेगा। और जो व्यक्ति रेहड़ी पटरी पर कार्य करते हैं दोस्तों, कूली हैं, ड्राइवर हैं, उन सभी को यह लाभ दिया जाएगा। रिक्शा चालकों को, पेंटरों को और दोस्तों यहाँ पर मजदूरी करने वाले व्यक्तियों को यहाँ पर लाभ दिया जाएगा। दोस्तों कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं कि अपना स्वयं का कार्य शुरू करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास दोस्तों जो रुपये होते हैं, रुपये उनके पास रुपये नहीं होते हैं, इसलिए वे अपना कार्य शुरू नहीं कर पाते हैं। लेकिन अगर आपने भी ई श्रम कार्ड बनवाया हुआ है तो आप आसानी से पैसे ले सकते हैं और अपना कार्य शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों यह लाभ आपको, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि होली से पहले भी आपको यह लाभ मिल सकता है, लेकिन किन किस को यह लाभ मिलेगा, अगली किस किस को मिलेगी, चलिए इसके बारे में यहाँ पर एक बार जान लेते हैं। दोस्तों उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ की सरकार पहले ही घोषणा कर चुकी है कि ई श्रम कार्ड योजना के अंतर्गत वह श्रमिकों के बैंक खाते में हर महीने पाँच सौ रुपये भेजने का कार्य करेगी। लेकिन योजना के मुताबिक इसका लाभ उन श्रमिकों को मिलेगा जिन्होंने अभी तक श्रम विभाग की किसी योजना का लाभ नहीं लिया होगा। जी दोस्तों, अगर आपने अभी तक किसी भी श्रम विभाग की जो योजनाएं चलाई गई हैं उन योजनाओं में से लाभ नहीं लिया है तो आपको भी पाँच सौ पाँच सौ रुपये की किस्तें, चार किस्तें दी जाएगी। दोस्तों पाँच सौ रुपये की और पाँच सौ रुपये की जो किस्तें हैं वह दोनों एक साथ सरकार द्वारा दी गई है। इनके एक हज़ार रुपये आपको एक साथ दिए जा चुके हैं। अब दोस्तों आपका फरवरी और मार्च का पैसा रुका हुआ है तो वह भी आपको मार्च में कभी भी मिल सकता है। हालांकि दोस्तों यह रुपया आपको मार्च उन्नीस या सत्रह मार्च से पहले पहले आपको मिल जाएगा, मिल जाएगा, यानी कि होली से पहले ही आपको यह लाभ दिया जा सकता है।
दोस्तों, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं कि आपको e shram card का पैसा मिला है या नहीं मिला है, क्योंकि दोस्तों सरकार द्वारा सभी का जो डाटा है वह इकट्ठा किया जा रहा है और उस डाटे को दोस्तों बारी बारी करके वेरीफाई भी किया जा रहा है, क्योंकि इसमें दोस्तों वेरीफाई इसलिए किया जा रहा है कि आप इस योजना के पात्र हैं या फिर नहीं। दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसी लगी हमें आप कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत। घर रहिए, खुश रहिए।